माइनक्राफ्ट में बस एक क्लिक से एक इन्फिनाइट वर्ल्ड ओपिन हो जाता है जिसमें जो चाहे वो कर सकता है और जहां चाहे वहाँ पर भी जा सकते हैं बट क्या होगा अगर तुम लोग फज जाओ सिर्फ एक चंक के अंदर जिसके भार तुम नहीं जा सकते तो क्या ऐसे लिमिटेड वर्ल्ड में भी हम इन सारी सी जोका अर्चिव कर पाएंगे यह है माइनक्राफ्ट बट आए कांट लिव दिस चंक का एपिसोड़ वन तो अगर आप चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लो क्योंकि यह सीरीज बहुत जादा आउसम होने वाली है तो मैं स्पॉन हो चुका हूँ तो अब वूड काटना स्टार्ट करते हैं क्योंकि सबसे पहले हमको अपने लिए टूल्स बनाने होंगे फिर हमें अंडर ग तो उनके टूल्स बना लिया है मैंने तो खाने का जुगाड करना होगा तो यहां पर जितने भी पेड़ है मैं सबको पाड़ देता हूं क्योंकि इनसे मुझे एपल मिल सकते हैं तो यहां पर एक शीप आ गई है अब आगी है तो बहार नहीं जा सकती तो फाइनली मुझे एक एपल ने मिल गया हम मैं माइनिंग करने से ला जाता हूं इस जैदा माइनिंग करने के बाद मुझे एक कोली नहीं मिल रहा लगता है इस चंग में कोली नहीं है तो मैं उपर आ गया हूं क्योंकि मुझे नीचे कुछ भी नहीं मिला था और फिर मैं नहीं पता नहीं इसको क्यों मारा मेरे फाल तुम्हें इतने ज़्यादा हट गए उपर चल के देखता हूं कि आसपास क्या है तो वहां पर एक भी लेजाएं महां पर पता नहीं मैं कितने एपिसोड के बाद पहुंचूंगा तो यहां पर दूसरी शीप भी नहीं आ रही तो मैं दुबारा सा माइनिंग पर चला जाता हूं कि आप ता आरन मिल जाएं मेरे को रहां समझे मॉब्स के वाज आ रही है मतलब यहां पर केव है यहां पर लैपिस है पर एक कोल नहीं है यहां पर 21 लैपिस मिले है मुझे यहां से मॉब्स के वाज मुझे हां से आ रही है यहां पर केव है एक उनको तो मैंने तपका दिया तो महां पर एक क्रीपर आप यह भी गया तीन आरन हैं आपर इनसे एक Scriptures बनी जाएगी कि आप है आरन मुश्मिप बढ़िया 9 अले हो गया है मेरे से टॉर्च बन तो मुझे भी यादा है मैं ओक लोग से भी तो चार कोल बना सकता हूं उससे टॉर्च मना लूँगा टॉर्ची बना ली है मैंने लगा दिता हूं मौप स्पॉन नहीं होने चाहिए अपने आरेन भी समेट कर लेता हूं तब तक और माइनिंग कर लेता हूं यहां पर एक और केव है केव के और अंदर तो भी हम नहीं जा सकते पर चल के देखता हूं मेरे आरेन स्मेल्ट हो गए होंगे आरेन तो स्मेल्ट हो गए हैं इनसे एक शील्ड बना लेता हूं और मैं और चार कोल बना लेता हूं विकास मेरे पास रिवर दो ही टॉर्ची है और केव में जाने के लिए मुझे और टॉर्च चाहिए यहां पर रैच्ट वहना इसको माइन करने के लिए एक पिक एस बना लेता हूं मैं दुबार से उपर जा रहा हूं क्योंकि यहां पर कुछ भी नहीं मिल रहा मुझे यहां पर तो स्केलिटन है अभी बताता हूं इसको यह कुछ भी नहीं कर पाएगा एक घड़ी मिल गए मुझे शील्ड लगा लेता हूं मरना निया मुझे अब चलता हूं उपर लग रहा है यहां पर भी एक स्केलिटन है क्यों हिला डाला ना यहां पर तो सच में एक स्केलिटन है मुझे अपने आपको कवर करना पड़ेगा यह तीन ही हट पर हूँ मैं अब एक हट पर बचा पास खाने के लिए भी कुछ नहीं है रॉटन फ्लैश ही खा लेता हूँ और स्केलिटन गया किदर मैं ऐसे शील्ड डगा करी जाओंगा उपर आपर एक और स्केलिटन है अगर मैंने शील्ड डटाई तो मैं मरा फाइनली माल दिया इसको अब उपर और स्केलिटन ना हो बस एक हट पर लड़ा में इन से प्रो होना इसलिए मैं उपर आ चुका हूँ पर यहां पर अभी तक दूसरी शीप नहीं आई और मुझे खाने का जुगाड करना पड़ेगा एक ही हट पर हूँ में अब तो इसका मार नहीं पड़ेगा निकल एक ही रोम अटन दिया इसने अब मैं स्मोकर बनाओंगा खाना पकाने के लिए मैं सोच रहा हूँ मैं अपना घर बना लेता हूँ इसके लिए इस सारे एरिया को प्लेन करना पड़ेगा तो मैं करता हूँ आप देखो टाइम लैप्स आप्स झाल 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 फाइनली अपना घर बन चुका है अभी एगर पूरा कंप्लेट नहीं हुआ है के लिए अभी में बहुत सारे समान चाहिए जैसे की बैड तो उसके लिए वोल चाहिए और वो आगले एपिसोड में मिल सकती है चारो तरफ टौर्चिस भी लगा देता हूं तो गाइस फाइनली एपेड ग्रो हो चुका है इसका मुझे डोर बना ना था तो डोर बना ली है मैंने अब लगा देता हूं फारनेस को भी घर के अंदर रख देता हूं यह था माइनक्राफ्ट बट आय कांट लीव दिस चंक का एपिसोड वन कमेंट्स मों बताना आपको एपिसोड कैसा लगा थैंक्स वर वाचिंग . . . . . . झाल झाल